Hello friends, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, बात करेंगे अपन हिंदी के क्वेश्चन आंसर के बारे में और जनरल साइंस और इसके अलावा शिक्षा मनोविज्ञान के क्वेश्चन आंसर के बारे में बात करेंगे। ये जो सारे क्वेश्चन है वो आपके सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ की जो आरबीएसई की बुक है उनमें से सारे उठाए गए हैं और जो शिक्षा मनोविज्ञान के क्वेश्चन है वो इलेवंथ और ट्वेल्थ की जो शिक्षा मनोविज्ञान की पुस्तक आती है उसमें से लिए गए हैं। तो सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, जो अच्छा बोलता हो, जो अच्छा बोलता है उसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा होगा वो आपको बताना है। जो अच्छा बोलता है उसको मितभाषी बोलते हैं या सुभाषी बोलते हैं, सुवक्ता या फिर सुभाषणीय। तो जो अच्छा बोलता है उसके लिए क्या शब्द काम में लिया जाता है? सुवक्ता। सु यानी अच्छा और वक्ता यानी बोलने वाला, यानी जो अच्छा बोलता है उसके लिए सुवक्ता जो शब्द है वो काम में लिया जाता है। सुभाषी नहीं होगा और मितभाषी भी नहीं होगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है, जो किसी भी पक्ष में न रहे, जो किसी भी पक्ष में न रहे उसको क्या बोलते हैं? विपक्षी बोलते हैं, तटस्थ बोलते हैं, निरपेक्ष या फिर पक्षहीन। तो जो किसी भी पक्ष में नहीं रहता उसको क्या बोलते हैं? तटस्थ बोलते हैं, यानी अपने ही विचार के ऊपर अड़िग रहने वाला जो होता है, जो किसी भी पक्ष में नहीं बोलता उसको क्या बोलते हैं? तटस्थ बोलते हैं। तटस्थ ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है, जिसके ऊपर किसी का उपकार हो, जिसके ऊपर किसी का उपकार हो उसको क्या बोलते हैं? कृतार्थ, परोपजीवी, उपकृत या फिर उपमेय। तो जिसके ऊपर किसी का उपकार होता है उसको क्या बोलते हैं? उपकृत बोलते हैं। ठीक है, उपकृत ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट आपको देगा किसी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाला, किसी भी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाला जो होता है उसको क्या बोलते हैं? आदि प्रवर्तक, प्रवक्ता, अग्रणी या फिर द्रुतगामी। किसी भी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाला। तो अपन इतिहास में पढ़ते हैं भी कोई भी जैसे राजवंश होता है, कोई भी वंश होता है, उसका उदय होता है तो अपन क्या पढ़ते हैं कि उसका संस्थापक कौन सा है, यानी उसका आदि पुरुष कौन सा है, उसका मूल पुरुष कौन सा है। तो आदि पुरुष, मूल पुरुष आदि का मतलब क्या है? यानी कि सर्वप्रथम, यानी कि वही बात है, किसी भी मत का अगर आप सर्वप्रथम प्रवर्तन करते हैं तो वो आदि प्रवर्तक हो जाता है, आदि यानी प्रारंभ। तो ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। फिर देखिए अगला दे रखा है आपको गुण और दोष का वर्णन। गुण और दोष का जो वर्णन होता है उसको क्या बोलते हैं? आलोचना, समालोचना, समीक्षा या फिर अनुशीलन। गुण और दोष का जो वर्णन होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? समालोचना के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सेकंड क्या होगा, इसका आंसर होगा। अब देखिए अपन बात करते हैं समास से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो एक पद आपको दिया गया है अटकोना। अटकोना में समास कौन सा है वो आपको बताना है। अटकोना यानी कि आठ कोना, आठ कोनों का समाहार। तो वैसी बात है, यहाँ पर समूह का बोध हो रहा है तो द्विगु समास का ये उदाहरण है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है, गंगाजल में कौन सा समास है?
गंगा जल में कौन सा समास है? चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, नीचे जो द्वंद्व समास दे रखा है ये तो नहीं होगा, इनमें से आपको बताना है गंगा जल में कौन सा समास है। तो कर्मधारय भी नहीं होगा और बहुव्रीहि भी नहीं होगा। गंगा जो नदी है उसका जल, गंगा नदी का जल, गंगा जल, ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ये संबंध तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। उसके बाद देखिए मुनिवर में कौन सा समास होगा? मुनिवर जो शब्द है उसमें कौन सा समास होगा ये आपको बताना है। द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय या फिर द्विगु। मुनिवर में कौन सा समास है? तो देखिए मुनिवर के अंतर्गत कौन सा समास हो जाएगा आपका? कर्मधारय समास का उदाहरण है। ऑप्शन सी क्या होगा इसका आंसर होगा। गृह प्रवेश में कौन सा समास है? गृह प्रवेश, गृह प्रवेश में कौन सा समास है? द्विगु नहीं होगा और द्वंद्व भी नहीं होगा। गृह प्रवेश में कौन सा समास हो जाएगा आपका? तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। गृह में प्रवेश यानी कि अधिकरण जो कारक विभक्ति है में पे पर उसका प्रयोग यहाँ पर हुआ है, तो अधिकरण तत्पुरुष समास हो जाएगा। गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। फिर देखिए वक्रतुंड में समास कौन सा होगा? वक्रतुंड में समास कौन सा होगा? द्वंद्व, तत्पुरुष, बहुव्रीहि। देखिए इसके अंतर्गत तो सीधा सा तीसरा जो अर्थ है वो निकल रहा है वक्रतुंड महाकाय, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि बहुव्रीहि समास का ये उदाहरण है और ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा वक्रतुंड में बहुव्रीहि समास है। रातों रात में कौन सा समास है? रातों रात में कौन सा समास है? देखिए रातों रात का समास विग्रह करते हैं तो रात ही रात में, रातों रात यानी कि रात ही रात में, और ये आपका कौन से समास का उदाहरण हो जाएगा? अव्ययी भाव समास का उदाहरण हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन देखा है, सतसई में कौन सा समास है? सतसई में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास या इनमें से कोई नहीं। सतसई, तो पहला जो पद है यहाँ पर सतसई सात दे रखा है, तो पहला पद यहाँ पर संख्यावाची दे रखा है, और कौन से समास में पहला पद है वो संख्यावाची होता है? द्विगु समास में होता है, इसलिए द्विगु समास का ये उदाहरण हो जाएगा ऑप्शन सी। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपको मुहावरे और लोकोक्ति से रिलेटेड दे रखा है। तोते की तरह आंखें फेरना, तोते की तरह आंखें फेरना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। तोते की तरह आंखें फेरना यानी कि पुराने संबंधों को एकदम भुला देना, जो पुराने संबंध थे उनको एकदम से भुला देना, कहने का मतलब है तोते की तरह आंखें फेरना। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा। सौ सयाने एक मत, सौ सयाने एक मत, ये एक लोकोक्ति है, इसका अर्थ आपको बताना है। सौ सयाने एक मत, तो कहने का मतलब होता है बुद्धिमानों के विचार जो होते हैं वो एक से होते हैं, बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। पर उपदेश कुशल बहुतेरे, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? पर उपदेश कुशल बहुतेरे लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा?
पर उपदेश कुशल बहुतेरे, कहने का मतलब है दूसरों को उपदेश देने को आसान समझना, इसलिए लोकोक्ति काम में ली जाती है कि पर उपदेश यानी कि दूसरों को उपदेश और कुशल बहुतेरे यानी कि उनको आसान समझना। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। देखिए, अक्ल पर पत्थर पड़ना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? अक्ल पर पत्थर पड़ना, मूर्ख बनाना, अपमानजनक बात करना, बुद्धि भ्रष्ट होना या बेफिक्र होना। अक्ल पर पत्थर पड़ना यानी कि बुद्धि भ्रष्ट होना, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। फिर अगला दे रखा है, अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता। अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता, इसका अर्थ क्या होता है? तो देखिए, इसका अर्थ होता है स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है। ठीक है, स्वयं के द्वारा प्रयत्न किया जाता है तभी काम बनता है, इसीलिए काम में लिया जाता है अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता। अब देखिए, अपन बात करते हैं साइंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर के बारे में। देखिए, कार बैटरी में किस इलेक्ट्रोलाइट पदार्थ का उपयोग किया जाता है? कार बैटरी में किस इलेक्ट्रोलाइट पदार्थ का उपयोग किया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड का, सल्फ्यूरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड या फिर आसुत जल। देखिए, कार जो इलेक्ट्रिक बैटरी होती है उसके अंतर्गत कौन से इलेक्ट्रोलाइट पदार्थ का उपयोग किया जाता है? सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। फिर देखिए, शुष्क कोशिका में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? शुष्क कोशिका में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? यांत्रिक ऊर्जा, विद्युतीय, रासायनिक या विद्युत चुंबकीय। ड्राई सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? तो उसमें रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है। ऑप्शन सी आंसर होगा। फिर देखिए, अक्सर मूत्रालयों के पास आने वाली एक तीखी गंध किसके कारण होती है? मूत्रालयों के पास आने वाली एक जो तीखी गंध होती है वो किसके कारण होती है? सल्फर डाइऑक्साइड, क्लोरीन, अमोनिया या फिर यूरिया। तो वो जो गंध आती है वो किसके कारण आती है? आपकी अमोनिया के कारण आती है। अमोनिया ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। यूरिया इसका आंसर नहीं होगा, बहुत से स्टूडेंट यूरिया सोचते हैं, अमोनिया इसका आंसर होगा। ठीक है, और यूरिन के अंतर्गत जो सॉल्यूशन आता है उसमें 95% से ज़्यादा आपका क्या होता है? वाटर होता है। देखिए, चूहे मारने का जहर बनाने के लिए किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? चूहे मारने का जहर बनाने के लिए किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। चूहे मारने का जहर बनाने के लिए कौन से रासायनिक पदार्थ का उपयोग किया जाता है? पोटेशियम साइनाइड का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, पोटेशियम साइनाइड ऑप्शन सी।
फिर देखिए अग्निशामक में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? अग्निशामक जो यंत्र आता है उसमें कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। तो अग्निशामन यंत्र के अंतर्गत कौन सी गैस काम में लेते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट इसका आंसर होगा। अब देखिए बात करते हैं किशोर मनोविज्ञान यानी कि शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको देखा, इनमें से कौन सी विशेषता जो है वो किशोरावस्था अवधि की नहीं है? कौन सी विशेषता किशोरावस्था अवधि की नहीं होती? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। देखिए इनमें से स्पष्ट एवं स्थिर आत्म प्रत्यय ये जो है वो किशोरावस्था की अवस्था नहीं होती। ऑप्शन फोर्थ क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है? आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए कौन सी जो विशेषता है वो सही नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए उन्हें कार्य करने में आनंद आता है, बिल्कुल आनंद आता है। वे कार्य करते समय उच्च स्तर की ऊर्जा प्रदर्शित करते हैं, बिल्कुल करते हैं। वे चुनौती भरे कार्यों को भी पसंद करते हैं, लेकिन वे हमेशा सफल होते हैं, ये गलत है। ठीक है, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित जो बच्चे होते हैं उनके लिए कौन सी विशेषता सही नहीं है वो आपको पूछा था। तो वो हमेशा सफल होते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं कि वो हमेशा सफल ही हों। तो ऑप्शन जो डी हो जाएगा वो इसका आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, सर्वोत्तम कौन सा है? एक अच्छा अध्यापक, एक अच्छे अध्यापक के बारे में आपको कथन दिए गए हैं और सबसे उपयुक्त कथन कौन सा है वो आपको छांटना है। एक अच्छा अध्यापक क्या करता है? एक अच्छा अध्यापक अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करता है, बिल्कुल करता है। फिर प्राय प्रदर्शन के माध्यम से वो सिखाता है, बिल्कुल प्रदर्शन करके भी वो सिखाता है। विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में भी बनाए वो रखता है, लेकिन विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। ठीक है, एक अच्छा अध्यापक तो सीखने के लिए भी वो प्रेरित करता है। देखिए चारों जो बातें हैं वही सही दे रखी हैं एक अच्छे अध्यापक के बारे में, लेकिन सबसे उत्तम कथन कौन सा है वो आपको पहचाना था। तो ये एक जो अच्छा अध्यापक होता है वो क्या करता है, विद्यार्थी जो होते हैं उनको सीखने के लिए हमेशा वो प्रेरित करता है, यानी मोटिवेट करता रहता है। ये सर्वो सर्वोत्तम कथन हो जाएगा इसके अंतर्गत, और ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। फिर देखिए अगला क्वेश्चन आपको देखा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास और अधिगम के बीच में संबंध को सर्वश्रेष्ठ रूप में जोड़ता है? विकास और अधिगम के बीच चार कथन आपको दिए गए हैं। विकास और अधिगम के बीच संबंध को सर्वश्रेष्ठ रूप में कौन सा कथन जोड़ता है? देखिए अधिगम विकास के पीछे रहता है, अधिगम और विकास समानार्थक यानी परिभाषिक शब्द हैं। अधिगम और विकास एक जटिल तरीके से अंतः संबंधित हैं, बिल्कुल यही कथन जो अधिगम है और विकास इसके संबंध को सर्वश्रेष्ठ रूप से जोड़ने का कार्य करता है। अधिगम और जो विकास होते हैं वो एक जटिल तरीके से अंतः संबंधित होते हैं। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा।
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए। शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य संबंध कैसा होना चाहिए? स्नेह का होना चाहिए, विश्वास का, सम्मान का, या ये सभी? तो बिल्कुल स्नेह का भी होना चाहिए, विश्वास का भी होना चाहिए, सम्मान का भी होना चाहिए, इसलिए ये सभी ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। For the time being this is the end of the video and thanks for listening. God bless you all.